Dear friends, welcome to V P S Motivation and Insurance. Friends, आप सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। हम में से सभी के पास, लगभग सभी के पास एल आई सी की पॉलिसी होती ही है या फिर लेने वाले लेने के लिए भी सोचते हैं। फ्रेंड्स, एल आई सी पॉलिसी में आपको मैच्योरिटी क्या मिलती है और मैच्योरिटी में क्या क्या इंक्लूड होता है, जैसे bonus, final additional bonus. ये फाइनल एडिशनल बोनस और बोनस कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये क्या होता है और आपके पॉलिसी में कैसे ऐड होता है। सो फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं वेस्टेड सिंपल रिवर्सनरी बोनस की। यही वेस्टेड सिंपल रिवर्सनरी बोनस, जो कि बोनस हम लोग आम भाषा में बोलते हैं, ये विथ पॉलिसी में, विथ प्रॉफिट वाले पॉलिसी के लिए अप्लीकेबल होता है। एल आई सी हर साल जो है vested simple reversionary bonus declare करती है ड्यूरिंग the policy period और ये हर पॉलिसी होल्डर के पॉलिसी अकाउंट में एक्युमुलेट होता है। एल आई सी हर साल अपना बोनस डिक्लेयर करती है पर थाउजेंड पर थाउजेंड सम एश्योर्ड के हिसाब से पर ईयर, और इसी के आधार पे ही आपका जो बोनस है उसे कैलकुलेट भी किया जाता है। अब फ्रेंड्स आगे देखेंगे कि एल आई सी में एल आई सी जो बोनस देती है, जो वेस्टेड सिंपल रिवर्सनरी बोनस हो या फिर फाइनल एडिशनल बोनस हो, उसे कैलकुलेट कैसे करते हैं और उसे कैलकुलेट करने के लिए आपके पास क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। पॉलिसी टेबल नंबर होनी चाहिए कि आप कौन सी पॉलिसी लिए हैं वो, फिर इसके बाद सम एश्योर्ड होता है, फिर इसके बाद पॉलिसी टर्म। तो ये तीनों चीज़ आपके पॉलिसी पेपर में मिल जाते हैं। और बोनस चार्ट आपको एल आई सी के साइट पे आप जाएंगे तो वहाँ से आपको बोनस चार्ट मिल जाता है। फ्रेंड्स, अब वेस्टेड सिंपल रिवर्सनरी बोनस को कैलकुलेट करने के लिए ये जो फार्मूला है, sum assured divide by thousand into policy term into bonus, इसके हिसाब से इस फार्मूले से आप कित आपकी पॉलिसी के दरमियान आपकी पूरी पॉलिसी में आपको कितना वेस्टेड सिंपल रिवर्सनरी बोनस मिलता है, आपके मैच्योरिटी में कितना ऐड होता है, इस फार्मूले के हिसाब से आपको पता चल जाता है। फ्रेंड्स, इसमें अगर एक साल का निकालेंगे तो bonus into sum assured divide by thousand करेंगे तो आपको एक साल का मिल जाता है। इसी तरीके से नेक्स्ट ईयर या फिर हर साल का जो बोनस इस तरह से आपके अकाउंट में ऐड होते रहता है। अब यहाँ पे एक एग्जांपल के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं। जैसे table number nine one four जो कि एंडोमेंट पॉलिसी है, सम एश्योर्ड पाँच लाख लिया हुआ है और पॉलिसी टर्म इक्कीस साल के लिए लिया गया है। बोनस रेट देखेंगे तो बोनस चार्ट में आपको मिल जाएगा और ये फोर्टी फाइव रुपीज़ मैंने लिया है।
पाँच लाख सम एश्योर्ड है, डिवाइड बाय थाउजेंड करेंगे इंटू फोर्टी फाइव जो कि आपका बोनस रेट है। इसे कैलकुलेट करने पे आपको मिलता है बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये। ये बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये आपका एक साल का बोनस होता है। इसी तरीके से नेक्स्ट ईयर मान लीजिए अगर आपका फोर्टी सिक्स है या फोर्टी सेवन है, उस हिसाब से आपका ये हर साल एक्यूमुलेट कैलकुलेट करके एक्यूमुलेट होता है आपके पॉलिसी अकाउंट में। अब फ्रेंड्स यहाँ बात कर लेते हैं फाइनल एडिशनल बोनस यानी एफ ए बी कैसे कैलकुलेट करते हैं। यूजुअली एफ ए बी जो है यानी फाइनल एडिशनल बोनस पॉलिसी यदि पंद्रह साल या पंद्रह साल के ऊपर की है तो ही उसके लिए अप्लीकेबल होता है। अब यहाँ पे फाइनल एडिशनल बोनस को कैसे कैलकुलेट करते हैं उसको जान लेते हैं। Sum assured divide by thousand करेंगे और इनटू फाइनल एडिशनल बोनस जो कि आपको बोनस के चार्ट यानी फाइनल एडिशनल बोनस के चार्ट से मिल जाता है। हमने यहाँ पर आपको एक, एक चार्ट दिखा दिखा रखा है जिसमें इक्कीस साल की पॉलिसी है और सम एश्योर्ड जो है दो लाख है, उसके ऊपर के लिए हंड्रेड रुपीज़ है। तो वो फाइव हंड्रेड इंटू हंड्रेड करेंगे तो आपको फिफ्टी थाउजेंड जो आता है वो आपका फाइनल एडिशनल बोनस आपके आपके अकाउंट में ऐड होता है। फ्रेंड्स इस चार्ट में देखेंगे तो आप देखेंगे कि जितने ज़्यादा समय के लिए आप पॉलिसी लेते हैं आपके लिए उतना ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है और उतना ही ज़्यादा आपको यहाँ पे फाइनल एडिशनल बोनस आपको मिलता है। अब बात करते हैं कि मैच्योरिटी कैलकुलेट कैसे करते हैं। मैच्योरिटी कैलकुलेशन में आपको sum assured plus vested simple reversionary bonus plus final additional bonus. आपका सम एश्योर्ड यहाँ पे पाँच लाख लिया हुआ है और वेस्टेड सिंपल रिवर्सनरी बोनस जो कि एज्यूम किया हुआ था कि रेट फोर्टी फाइव पर थाउजेंड के हिसाब से होगा, तो उस हिसाब से चार लाख बहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये आपका वेस्टेड सिंपल रिवर्सनरी बोनस हो जाता है और फाइनल एडिशनल बोनस देखेंगे तो फिफ्टी थाउजेंड हो जाता है। ये आप सभी को ऐड करेंगे तो आपका दस लाख बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये आपका एज ए मैच्योरिटी आपको अमाउंट मिलता है। सो फ्रेंड्स इसमें आपने देखा कि मैच्योरिटी कैसे कैलकुलेट करते हैं और वेस्टेड सिंपल रिवर्सनरी बोनस कैसे कैलकुलेट करते हैं, साथ ही साथ में फाइनल एडिशनल बोनस कैसे कैलकुलेट करते हैं। ये मैंने एंडोमेंट पॉलिसी टेबल नंबर नौ सौ चौदह को लेके बनाया है। फ्रेंड्स अगर आपको किसी और पॉलिसी का इस तरह का कैलकुलेशन चाहिए, जैसे जीवन लाभ हो गया या जीवन आनंद हो गया, तो फ्रेंड्स आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके लिए ज़रूर कोशिश करूँगा वीडियो बनाने के लिए। सो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आप सब इसे समझ गए होंगे। फ्रेंड्स अगर आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। So friends thank you very much.